ajay devgan और रोहित शेट्टी की singham 3 को लेकर नया अपडेट सामने आया है, जानिए क्या है मेकर्स के प्लान। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल। आज हम बात करने वाले हैं फिल्म singham 3 की, जिसे लेकर एक काफ़ी बड़ा अपडेट सामने आया है। Bollywood अभिनेता ajay devgan अपनी ज़बरदस्त एक्टिंग और फिल्मों में एक्शन के लिए जाने जाते हैं। अब उनकी अपकमिंग फिल्म singham 3 को लेकर बड़ी जानकारी सामने आ रही है, जिसको जानकर उनके फैंस फूले नहीं समाएंगे। सिंघम फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म की जानकारी आने के बाद से ही फैंस ajay devgan और रोहित शेट्टी की सिंघम फ्रेंचाइज की तीसरी फिल्म singham 3 का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त singham 3 की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है और रोहित शेट्टी अपने और प्रोजेक्टों से फ्री होकर इस फिल्म की शूटिंग को शुरू करेंगे, लेकिन फिल्म फ्लोर पर जाने में अभी कुछ वक्त लगेगा। रिपोर्ट्स की मानें तो रोहित शेट्टी इन दिनों सर्कस के निर्देशन में व्यस्त हैं, जबकि ajay devgan भोला, दृश्यम 2 और मैदान की शूटिंग में व्यस्त हैं। साथ ही अजय और रोहित अप्रैल 2023 में singham 3 की शूटिंग शुरू कर सकते हैं और यह फिल्म अब तक की सबसे बड़ी कॉप यूनिवर्स फिल्म होगी। हालांकि अभी इस बारे में कोई आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है। आपको बता दें कि साल 2011 में आई सिंघम फ्रेंचाइजी की पहली फिल्म सिंघम में ajay devgan ने एक पुलिस अधिकारी बाजीराव सिंघम का मुख्य किरदार निभाया था, जो एक भ्रष्ट राजनेता जयकांत शिकरे को सबक सिखाने का फैसला करता है। वहीं साल 2014 में सिंघम का सीक्वल सिंघम रिटर्न्स रिलीज हुआ था, जो फैंस को काफ़ी पसंद आया। इस फिल्म में ajay devgan अपनी टीम के एक अधिकारी की मौत की जांच करते हैं, जब ही वो हाई प्रोफाइल राजनेताओं से संबंध रखने वाले बाबा जी की मौत का कनेक्शन का पता लगाते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि रोहित शेट्टी सिंघम, सिंघम रिटर्न्स, सिम्बा और सूर्यवंशी जैसी फिल्मों से समाज में पुलिस अधिकारियों की कार्यशैली को बड़े पर्दे पर उतार चुके हैं, जो फैंस का दिल जीतने में कामयाब रही हैं। तो दोस्तों, अब देखना ये होगा कि singham 3 भी फैंस का दिल जीतने में उतनी ही कामयाब होती है या नहीं, और आपको क्या लगता है कि इस बार singham 3 किस लेवल की मूवी होगी, हमें ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। और ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।